सबसे पहले हम एक पेपर ले लेंगे पेपर या हो फिर या अकवार कुछ भी ले सकते हैं और एक सिलिप में सिलिप हम कट कर लेंगे अगर आप से सिलिप कट करने आती है तो आपको इसको इसको किप कर देना है सबसे पहले हम सिलिप की लंबाई रख लेंगे फिर उसके बाद तीन इंच पर हम निसान लगा लेंगे फिर आमें 3 इंच पर निसान लगा था उसके हम सीalthy देंगे और ऑगे सबहिए यहां से तीन इंच पर गोलाई देदिंगे इस तरीके से और जो हमने पांच इंच का निसान लगाय था उसको हम इस तरीके से शेफ देदेंगे और मार्जन के लिए कपड़ा रहेंगे और इसकी हम कट कर लेंगे आप या ये देख सकते हैं हमार वालें की इस aan चुकई किए किसी पेपर पर या अखवाल लेकर आप इसकी कटिंग कर सकते है कि वैं कि अब तक करके एक निशान लगा लें madre Till we較 कुछ अब एक ऐच में निशान लगा लेंगे हम आप इंचे टेप की मदद से लगा सकते हैं या आप किसी मदद से लगा सकते हैं, एक निसान हम सीधा लगा लेंगे, फिर हम दो दो इंच पर निसान लगा लेंगे, एक ही लग गया हमान निसान, दूसरा ये निसान लग गया दो इंच पर, और तीसरा हमने ये निसान लगा इस तरीके से निसान लगा लेंगे अब यहां पर तिर्शा करकर इंची टेप को निसान लगा लेंगे इस तरीके से ही हमें सब को आगे को शेप दे नहीं है तिर्शा करकर इंची टेप को इस पर दिखाई नहीं दे रहा है मगर मुझे दिखाई दे रहा है वह तलका उसके लिए हो देख सकते हैं आप बहुत ध्यान से इस तरीके से हमें इसको निसान लगा लेने हैं जो हमने वीच वाली लाइन कीची थी और यहां पर लाकर उसको बंद कर देना इस तरीके से हमें निसान लगा लेंगे बहुत ध्यान से इसको देखना देख सकते हैं आप इतने दिखाई दे रहे हैं कि हमने निसान कैसे लगा हैं अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे किस तरीके से हमें कटिंग कर लेना जो हमने बीच में जो निसान लाया तो उसकी कटिंग नहीं करना है कि उसको छोड़ देना कि हमें का टिंश में कर लेंगे हैं यह देख सकते हैं हमारी यह कटिंग फौच चुकी है चालिए अब हम इसी कपड़े पर सीधा करके रखते हैं यह देख सकते हैं हमें कपड़ा लेना इस तरीके से हमें कपड़ा पर इसको सैट कर लेना है और पिनप की मदस्ते हमें इसमें पिनप से अच्छे सैट कर लेना ताकि हमारा सैसी रहे है इस तरीके से हमें समय पिनप कर लेना है कि देख सकते हैं बहुत ही आसान तरीका है जब आप बनाएंगे तो आपको बहुत इजी लगेगा यह मेरे चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा इस तरीके से हमें इन में समय पिन अप कर लेना आप चाहो तो ऐसे पिन अप कर सकते आपके यह बहुंद और नहीं चाहो तो आप ऐसे भी आ्राम से उचीस को कर सके कि देखिये मैं ने इस तरीके से में किन अपकर दी है अब जो अश्ट्रक कपडा हमारा यह जो है इसकी हम करेंगे इस तरीके से हमें इसकी कटिंग कर लेनी है और यहां पर हमें एक इंच कपड़ा बढ़ा कर छोड़ना है यह हमारी कटिंग हो चुकी है चलिए अब मसीन पर हम बताते हैं इसकी प्लेट है कैसे बननी है यहां से प्लेट उठाएंगे और इसको इस साइड में ऐसे ही रख देंगे हम और सिलाई लगा लेंगे फिर ऐसे हमें दूसरी प्लेट को उठाना है और उसको भी हमें इस तरीके से सिलाई लगा लेनी है ऐसे ही हमें तीसरी प्लेट को भी उठाना है और उसमें भी शिलाई लगा लेनी है इस तरीके से हमें इसकी प्लेट भर लेनी है सेम साथ तरीका में दूसरे तरफ अपनाना है यहांसे इज़ उठाएंगे इस प्लेट को और यहां पर इसको इस तरीके ज़ेए सिलाई लगा लेंगिनक यह आप बिगना रहा है आप पिंप कर ले सब की उसके बाद में सिलाई लगा लें ऐसी हमए इसको उठाना है और इसको भी हम इस तरीके से शेव दे देंगे तीक इस तरीके से हमें इसमें सारे में सलाई लगा लेनी है यह देखे अब हम इसकी पिनम निकालकर इसको हटा लेंगे इस तरीके से हमें इस सारे पिनम निकालकर अब हम इसको हटा लेंगे यह देखिए हमारा डिजाइन यह देखिए हमारा डिजाइन अब बनकर इस तरीके से दीखे गई है आगे से कटिंग कर लेंगे और एक कपड़ा लेंगे दो इंच का और इस तरीके से इसको रखकर हम सलाई लगा देंगे यह देखिए हमारी सिलाई लग चुकी है अब हम आगे इस पर एक मोती या फिर नगल लगा लेंगे देख सकते हैं हमारा डिजाइन बन कर रेड़ी है वीडियो अच्छे लगे तो लाइक और चैनल को नहीं हो तो सबस्क्राइब जरूर करिया और अपने फ्रेंड के साथ इसको सेर जरूर करिया मिलते हैं नेक्स वीडियो में थैंक यू और वाचिंग